भूपाल नमस्कार भूपाल में आयोजित बिश्व हिंदी संवेलन पर प्रफ्तुत है हमारी खास रिपोर्ट भारत के हिर्दय प्रदेश, मध्य प्रदेश की राजधानी और जीलों की नगरी भोपाल में 10 से 12 सितंबर तक आयोजित विश्व हिंदी सम्मेलन में हिंदी के संरक्षन और संबर्धन पर मंधन हुआ दसमें विश्व हिंदी सम्मेलन के उद्गाटन सत्र में पुधान मंत्री नरेंदर मूदी, विलेश मंत्री सुश्मा स्वराज और मुख्य मंत्री शिवराज सिंग चोहान ने हिंदी का महत्व बताया कि अगर मुझे हिंदी भाषय बोलना न आता, समझना नहीं आता, तो मेरा क्या हुआ होता मैं लोगों तक कैसे पहुँचता, मैं लोगों के बात कैसे समझता रानमंत्री जी भोपाल का चैन करने के पीछे मेरे तीन कारण थे पहला, भोपाल हिंदी के प्रती पूर्ण रूप से समर्पित एक ऐसा राज्य है जो देश का ख्रदय प्रदेश है दूसरा, भोपाल बहुत सफल और व्यापक आयूजन करने के लिए विख्या थे और तीसरा मैं बिना संकोच और बिना लाग लपेट के कहना चाहूंगी तीसरा कारण था मेरा स्वयम का मोह तारा अपन प्रतेश हिंदी काईशन हिंदी काईशन समा इसके पहले मैंने कभी नहीं देखा और इस योज आयोजन की सबसे बड़ी सफल लागा कोई है तो यह है कि पूरे मधुदेश में और यूज एक हद तक पूरे हिंदुस्तान में आज हिंदी भी चर्चा हो रहे हैं 49 देशों के लोगों ने हिंदी के इस महा कुंभ में शिरकत की स्थानी लोगों का उत्साहा भी देखते ही बनता था 25 देशियं ने के नाते हम इतना कर सकते हैं हमरा इतना यगदियोदान हो सकता है कि अपने भाषाों में यदि ही थैंदी सहिते के आनुबाद करेंगे तो जहीर सी बात ते अपने अपने ही dissertation के भी हंदी सहितेके भी बश्तविस्तार होगा इतने देशों के पर्धिनी दिल से भी मिलने का मोगा है तो बहुत एच्छा लग रहा है और समेलन भी काफी एच्छी तरह से आज उचीत है मैं तो सोच्ती हो कि इसमेलन दवारा हम बहुत कुछ सीख सकते हैं और बहुत कुछ सीख के जाने को वारत पासंद है क्योंकि यह बहुत दिल्चास बदेश है इसलिए और मुझे लिंग्विस्टिक पासंद है कि रूस में बहुत इंटरनेशनल कॉंफरेंस है और वारत से बहुत लोग आएंगे और इसलिए अनुवादक चाहे है कि इस सम्मेलन की वजहसे ग्लोबली हिंदी को पहचान मिली है के हिंदी सममेलन में चलचाय यह खां तो काफी हो रही बर इस पर काम नहीं किया जा रहे है टेक्नलोजी के साथ निक से कैसे अपनी देंगिलबंदी कर सके कैसे लह बत हो सके यह सब-स कि वड़ी चुनौती है कि संबेलन मैं विचार बिमर्ज के बाद जो निसकर्स आएंगे वो हिंदी को परसार की दृष्टी से मील का पत्थर जाने हो सारी जो तकनीक है इसके माध्यम से भी भाषा का परचार परसार होंगा टेलीविशन के बाद जो है ना जो वेब पोर्टल है या वेब के उपर जो है सारी जानकारियां अफलब्ध होना यह हम इसको विजुलाइज करते हैं कि यह भाषा है मेरी मात्रुभाषा मराठी है लेकिन मेरे जैसे ऐसे बहुत से लोग यहां में ने देखे हैं कि हम मानते हैं कि हमारी मात्रुभाषा कोई भी हो बंगाली हो औरिया हो तामिल हो मराठी हो कांड़ी हो लेकिन पुरे देश को जोडने वाली एक भाषा होनी चाहिए और देश की भाषा होनी चाहिए और देश की भाषा हिंदी के इस्वाय और कोई ने हो सकता अच्छी बात है बिना तक्नीके के हिंदी का प्रचार प्रसान नहीं हो सकता है डिजिटल मीडिया के बिना इसका प्रचार प्रसान नहीं होता है डिजिटल मीडिया को इसमें शामिल करना चाहिए जो किया है आयोजन समिती के उपाद्यक्ष अनिल माधव दवे ने इस विशाल आयोजन की तैयारियों और चुनोतियों के बारे में बताया वस्तोता मद्यपदेश में होने वाला ये सम्मेलन पूरी तरह से बोपाल के कारिकरताओं मद्यपदेश के लोगों पे निर्वर रहा है और सब लोगों ने मिलकर के इसकी एक एसी आधार शिला रखी है कि आने वाले कई वर्षों तक ये एक प्रतीक रूप में बना रहेगा देखिए संस्कृती एक प्रकार से देखा जाए तो बिना हिंदी के अधूरी है समापन सत्र में भारत के ग्रिह मंतरी राजनाद सिंग ने बताया कि हिंदी आखिर क्यों पिछड़ी है कष्वीन से कञ्णा कुबारी तक चे जाए तौरिका से दीमा भूं तक चे जाए सचमुच पंग्रेजी से चाहना है गयर हिंदी भासा भासी शेत्रों में भी यदि किसी भासा को समझने वाले लोग हैं तो वह हिंदी को ही समझने वाले को मेरे जब रिष्टदार मित्र बहर अमेरिका में सबसे जादा गरूपडते तो वेद दुनिया का हिंदी पोर्टल पड़ते हैं हिंदी के इस दसमे महाकुम से भारत ही नहीं पूरी दुनिया में संदेश गया है कि हिंदी का भविश्य बहुत ही उजवल है